हेलो एवरीवन, आज है 18 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Hindustan Zinc के बारे में। पाँच सौ रुपये से भी नीचे शेयर आ चुका है और रिजल्ट्स आने के बाद, क्योंकि आज ढाई बजे इसके रिजल्ट्स हैं, इसके आज रिजल्ट आए और जैसे ही रिजल्ट्स आए वैसे 517 से लगातार गिर गया। ये मेजर फॉल हमें देखने को मिला स्पेसिफिकली नतीजे आने के बाद। बात करेंगे वीडियो में जो रिजल्ट्स हैं उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Hindustan Zinc का जो शेयर है ये पाँच सौ रुपये से भी नीचे ट्रेड कर रहा है। दो परसेंट का फॉल हमने देखा है आज, और एक महीने में अगर आप देखो तो तीन परसेंट का ग्रोथ है। चार सौ पचासी से भागा था ये, पाँच सौ बाईस पे गया, फिर वापस गिरा, चार सौ पचानवे पर गया, वापस तेज़ी आई, पाँच सौ बीस पे गया, वापस अभी अगर आप देख रहे हो तो पिछले चार ट्रेडिंग सेशन से लगातार ये गिरता हुआ नजर आ रहा है। पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो 59% का ग्रोथ, हालांकि पैसा इस बीच डबल से भी ज़्यादा बना दिया था इसने। आप देखिए दो सौ नब्बे रुपये से ऐसा भागा कि आठ सौ रुपये पर चला गया था शेयर, डबल से भी ज़्यादा। लेकिन उसके बाद जो फॉल आया है ये लगातार गिर रहा है, लगातार। जो मेजर फॉल हमें पहले तो देखो शुरुआती दौर में एक प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिली, उसके बाद जब ये छः सौ पंद्रह रुपये के आसपास था तब प्रमोटर ओ एफ एस लेकर आए थे, जहां पर तकरीबन चार सौ पचासी रुपये के आसपास शेयर ऑफर कर रहे थे ये, तो काफ़ी बड़े डिस्काउंट प्राइस पर, तो जाहिर सी बात है एक फॉल आना ज़रूरी था और वो देखने को मिला भी। फिर तेज़ी आई, फिर वापस अभी गिरावट आ रही है। देखो अभी इस कंपनी को लेकर मैं उतना ज़्यादा एक्साइटेड क्यों नहीं हूँ, क्योंकि देखो यार आने वाले टाइम में यहाँ पर बहुत सारे ओ एफ एस आपको देखने को मिलने वाले हैं। पैसा जो है वो प्रॉफिट टेकिंग अगर आप यहाँ पर देखो गवर्नमेंट की बहुत बड़ी होल्डिंग है, पहले तो गवर्नमेंट को ही यहाँ से एग्जिट लेना है। 29% का स्टेक लेकर बैठे हैं गवर्नमेंट, और वेदांता के पास जो इनके प्रमोटर है वो भी लगातार बेच रहे हैं। रीज़न सिंपल है कि वेदांता को पैसों की ज़रूरत है अपने डेट वगैरह को चुकाने के लिए, और जो ओ एफ एस के जरिए जो पैसा रेज अभी हाल फिलहाल में किया था वो वेदांता ने ही किया था। और जहाँ तक रिजल्ट्स के बारे में देखें आज तो देखो एवरेज नंबर है, उतना एक्साइटिंग नहीं है। आठ हज़ार पाँच सौ बाईस करोड़ की इनकम रही इनकी, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में आठ हज़ार चार सौ करोड़ थी, तो थोड़ा सा ग्रोथ ज़रूर है इनकम में। पिछले साल के सात हज़ार करोड़ के मुकाबले तो बहुत अच्छा ग्रोथ है। पिछले साल से कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली ग्रोथ बढ़िया है रेवेन्यू वाइज, और प्रॉफिट वाइज भी देखोगे तो इस बार का जो प्रॉफिट रहा है इनका वो दो हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़ का देखने को मिला है, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में दो हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ का था। तो हल्का सा यहाँ पर कम हुआ है प्रॉफिट, मतलब मार्जिन पे थोड़ा सा दबाव बना है, यहाँ पर इनके खर्चे थोड़े से बढ़ गए हैं, यहाँ पर ये आप कह सकते हो। हालांकि खर्चे से ज़्यादा अगर आप देखो तो टैक्स मेरे हिसाब से जो फैक्टर यहाँ पर ज़रूर रहा। और अगर आप यहाँ पर एक और चीज़ देखोगे तो पिछले साल के मुकाबले तो अच्छा है, पिछले साल एक हज़ार सात सौ तीस करोड़ के आसपास का प्रॉफिट था, तो पिछले साल के मुकाबले तो प्रॉफिट अच्छा है उनका, उसमें कोई शक नहीं है, उसमें कोई शक नहीं है।
और नंबर्स देखो तो देखो ओवरऑल ठीक ठाक नंबर है, उतने ज़्यादा अच्छे नहीं, उतने ज़्यादा बुरे भी मैं इसको नहीं कहूँगा, ठीक ठाक एवरेज नंबर ही मैं इसको कहूँगा। आज अगर हम वॉल्यूम देखें तो तकरीबन 35 लाख के आसपास के शेयर भी हमें ट्रेड होते नजर आए हैं। कंपनी के बारे में देखो तो इसका ऑल टाइम है आठ सौ रुपये का, जो कि इसी साल बना था, और मार्केट कैप दो लाख करोड़ से भी ज़्यादा का देखने को मिल रहा है। कंपनी के बारे में अगर हम बात करने जाए तो according to money control user हर कोई कह रहा है खरीदारी को। देखो कंपनी डेफिनेटली अच्छी कंपनी है, मैं, मैं उसमें कोई बुराई नहीं कह रहा हूँ, लेकिन प्रॉब्लम मेरी यही है कि बहुत सारे शेयर यहाँ पर बिकने के लिए आ सकते हैं आने वाले टाइम में, और ये कहीं ना कहीं कंसर्न यहाँ पर ज़रूर हो सकता है, क्योंकि देखो गवर्नमेंट को भी यहाँ से एग्जिट करनी है और एक नहीं कई सारे ट्रांजेक्शन में ये हो सकता है। और हाल फिलहाल में तो भैया यहाँ पर प्रमोटर ने शेयर बेचे हैं, गवर्नमेंट को भी बेचने हैं यहाँ पर, तो वो चीज़ भी है। और अगर आप यहाँ पर देखो डिविडेंड देखो अच्छा पे करा है, उसमें कोई शक नहीं। डिविडेंड अगर आप देखो तो भैया भर भर के पे करा है इस साल भी इसने, पहले दस रुपये फिर उन्नीस रुपये, उनतीस रुपये का डिविडेंड ये ऑलरेडी पे कर चुका है, आपको ऑलरेडी पे कर चुका है। और ये क्यों अच्छा है डिविडेंड, क्योंकि अगर आप देखोगे तो भाई साहब सात आठ महीने पहले ये जो शेयर था ये दो सौ नब्बे रुपये के आसपास था, तो दस परसेंट का तो पे कर चुका है। और इवन देखो तो पिछले साल तो और ज़्यादा डिविडेंड पे करा था इसने, ठीक है, पिछले साल तो और भी अच्छा था डिविडेंड, यहाँ पर छब्बीस रुपये, सात रुपये, छः रुपये, और इवन उससे उससे पहले फरवरी में भी, सॉरी जनवरी में भी इसने पे करा था। तो डिविडेंड बहुत सारा, क्यों ज़्यादा डिविडेंड पे आउट कर रहा है ये? तो देखो वेदांता को पैसों की ज़रूरत है और वेदांता पैसा डिविडेंड के थ्रू निकाल रहा है यहाँ पर, तो ये एक चीज़ भी है। और कंपनी देखो फंडामेंटली अच्छी है, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कि बहुत सारे शेयर्स यहाँ पर बिकने के लिए आने वाले हैं, उसके चलते होगा ये कि जब भी यहाँ से एक तेज़ी आएगी, हो सकता है कि अगर चलो मान लो कि यहाँ से थोड़ी बहुत तेज़ी बनती है, हालांकि मैं करेक्शन एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, लेकिन अगर तेज़ी आती है यहाँ पर साढ़े पाँच सौ के करीब शेयर जाता है, तो हो सकता है कि गवर्नमेंट अपना ऑफिस लेकर आ जाए पाँच सौ रुपये के आसपास। पॉसिबिलिटीज़ है, चांसेस है। वापस गिर जाएगा, ठीक है, वापस थोड़ा बहुत अटेम्प्ट करेगा, कोशिश करेगा साढ़े पाँच सौ छः सौ पे जाने की कोशिश करेगा, वापस कोई ओ एफ एस आ जाएगा, क्यू आई बी आ जाएगा, वापस नीचे गिरेगा। तो ये पॉसिबिलिटीज़ है यहाँ पर। और जहाँ तक नज़र करी जाए इसके वैल्यूएशन को लेकर, तो देखिए छब्बीस का पी है इसका, सेक्टर पे इकतीस का है, सस्ता आप कह सकते हो। यहाँ पर सिर्फ टेन परसेंट एनालिस्ट ही ऐसे हैं जो यहाँ पर खरीदारी करने की बात कर रहे हैं, ओनली टेन परसेंट। और जहाँ तक फाइनेंशियल्स देखो इस कंपनी के, तो जैसे कि मैंने कहा ठीक ठाक है, मतलब आठ हज़ार चार सौ करोड़ के थे जून में, इवन उससे पहले सात हज़ार आठ सौ, फिर सात हज़ार छः सौ, फिर सात हज़ार, तो एटलीस्ट ये ग्रो हो रहा है। इनके रेवेन्यू देखो तो ग्रो हो रहे हैं। और प्रॉफिट देखो तो हालांकि पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़ा सा कम हुआ है यहाँ पर, लेकिन उससे पहले के क्वार्टर के मुकाबले तो अच्छा ही है। लेकिन देखो दिक्कत ये, ये मतलब ये मतलब यहाँ पर ये भी होती है कि किसी किसी क्वार्टर में अच्छे प्रॉफिट मतलब रेवेन्यू आते हैं, प्रॉफिट आते हैं, फिर वापस एकदम से कम भी हो जाते हैं। तो जो कंसिस्टेंसी होनी चाहिए वो यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही। दो हज़ार तेईस में अगर आप देखो तो भाई साहब दो हज़ार बाईस तेईस में इनके रेवेन्यू प्रॉफिट दमदार थे, एकदम धांसू थे भाई साहब।
नौ हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू था, तीन हज़ार करोड़ तक के प्रॉफिट्स थे इनके। बाद में वो गिर के कितने पर आ गए, सत्रह सौ करोड़ पे आ गए, दो हज़ार करोड़ पे आ गए, तो कम हुआ है बाईस के मुकाबले। इनके नंबर्स देखो तो कम हुए हैं। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग sixty three point forty two percent की है, लेकिन उनमें से ऑलमोस्ट 60.51% का स्टेक गिरवी रख के बैठे हैं ये, और लगातार बेच रहे हैं। अगर आप देखोगे तो सितंबर में भी बिकवाली करी है। जून में जहां होल्डिंग 64.92% की थी, सितंबर में वो घट के 63.42 पर आई। लेकिन पहले जून में क्या था कि सब कुछ गिरवी था, मतलब सब कुछ नहीं, यहाँ पर 0.63% का ही स्टेक गिरवी नहीं था, बाकी 64.30% गिरवी था। अभी एक्चुअली गिरवी होल्डिंग कम हुई है, ठीक है, अच्छी बात है। म्यूचुअल फंड की अगर आप बात करो तो भाई साहब 0.06% से म्यूचुअल फंड 0.10 पर आए हैं। डोमेस्टिक देखो तो 2.96% से 3.02 पर आए हैं। एफ I देखो तो 0.75% से वो भी 1.01 पर आए हैं। और क्यों ना आएंगे, क्यों ना आएंगे कि प्रमोटर ने बिकवाली करी है तो वो क्वांटिटी बिकने के लिए तो आई है ना, तो देखने को मिलेगा ना चेंजेस। यहाँ पर रिटेल की होल्डिंग अगर आप देखो तो भैया रिटेल वालों ने यहाँ पर खरीदारी ही करी है। रिटेल की होल्डिंग जो 1.51% की थी वो यहाँ पर बढ़कर आई है two point two point thirty two percent पर आई है। तो रिटेल वालों ने तो खरीदारी ही यहाँ पर करी है। अदर पार्टीज़ की thirty point seven point thirteen percent की होल्डिंग है, जिनमें से अगर आप देखोगे तो एक चीज़ ये भी है कि इस अदर पार्टीज़ में गवर्नमेंट है जो तकरीबन 29% का स्टेक लेकर बैठे हैं और इस गवर्नमेंट को एग्जिट भी करना है। ये ये जो 29% है वो आने वाले 3-4 सालों में बेचती नजर आएगी गवर्नमेंट। हो सकता है कि शुरुआती दौर में 4% का स्टेक बेचे, फिर 7-8 महीने बाद और 4-5% बेच दे, फिर एक आध साल बाद और 4-5% बेच दे, तो ये ज़रूर होगा। यहाँ पर होल्डिंग गवर्नमेंट बेचेगी अपनी यहाँ पर, और जब भी बेचेगी एक गिरावट आएगी आपको, क्योंकि मार्केट प्राइस से कम प्राइस पर ही बेचेंगे। आप खुद सोचिए कि भैया Hindustan Zinc में वेदांता जहाँ छः सौ रुपये से ऊपर शेयर ट्रेड कर रहा था, उसने पाँच सौ रुपये से भी नीचे के प्राइस पर ओ एफ एस लेकर आए, तो क्या सिनारियो है ये। तो अगेन देखो यहाँ पर कंपनी अच्छी है, लेकिन अगेन बहुत सारी क्वांटिटी मुझे लगता है कि बिकने के लिए आ सकती है, चाहे प्रमोटर के थ्रू हो चाहे गवर्नमेंट के थ्रू हो। और यही वजह है कि जब तक ये टर्बुलेंस वाली चीज़ें खत्म नहीं होती मैं दूर बैठ के तमाशा देखना पसंद करूँगा। और इवन मुझे लगता है कि शायद नवंबर दिसंबर में जो गिरावट आएगी बाज़ार में, उसमें ऐसी कंपनियों में थोड़ा बहुत संभलने की ज़रूरत होगी। और अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Hindustan Zinc के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.